कि आई ये बात करते हैं अगले कॉलर से स्वागत है आपका हालो क्या नाम है आपका कहां से बात कर रहे हैं मेरच मेरच ठीक है आपका सवाल क्या है किसका मरीज है डिप्रेशन अच्छा उम्र बताईए पर फानी साथ है चीके अच्छा देखिए तयागी जी इस वक्त तुछ सभी लोग डिप्रेशन में हो रहे हैं और जो लोग बीडिप्रेशन में है उनकी लिए अच्छा नस्खा कह सकते हैं, दीखें आवला लीजे, आवला सुखावा मिलता है, सो ग्राम, सो ग्राम आवला, और सो ग्राम, सो ग्राम आवला, सो ग्राम मेथी, और सो ग्राम छोटी हड़, और तीन सो ग्राम धनिया, ठीक है, ये इसमें मिलाएए, सॉरी, इन सब को आप अरंडी के तेल में, या बदाम के तेल में, भून लें, पहले पॉर्डर बना लें, फिर भून लें, ठीक है, अब इसमें आप, गॉन मौरिंगा सफेद, ये सफेद वाला ही लेना है, गॉन मौरिंगा सफेद, सो ग्राम मिला लें, ये पॉर्डर तयार हो गया, अब एक छोटा चाय का चमच, सुबह खाली पेट, जिसे निहार लोग पानी से ले लिया करें, एक बार काफी होना चाहिए, और बहुत ज्यादा डिप्रेशन है, तो रात को सोते समय भी आप ले सकते हैं, और ये उसका खतम होते होते, आपका डिप्रेशन को फाइदा होना मुमकिन है, नेक्स्ट कॉलर है राजिस्थान से आशरानी जी, स्वागत हैं आपका, हान जी, हलो, बोलिये, नमस्कार, उमरे हर्निया की दिक्कत है, हार्ट की दिक्कत है, हार्ट की दिक्कत है, हार्ट की दिक्कत है, और हर्निया की हर्निया, अच्छा, उमर क्या है आपकी, उमर 15 साल, अच्छा देखिए, हर्निया अगर मामूली सा है, तो ठीक हो सकता है और उसके लिए आप पेट ठीक कर लें हरद नियह ठीक हो जाता है पेट ठीक करने की अच्छी दवाईएं मेयारी standard दवाइएं ले कोई भी पेट साफ करने की दवाईं ना ले पेट का system ठीक करने की electricity ले और देखिए गलोई आती है एक जड़ी बूटी जिसे सब ही जानते हैं यह लिख लें आप गलोई गलोई की को ले लीजिए सूखी भी मिलती है सूखी भी ले ले सो दो सो गिराम और इसका पाउडर बना ले और एक चुटकी गलोई सुबा एक दुपैर एक शाम एक चु आपको अगर यह मामूली है तो ठीक हो सकता है हार्ट के लिए आपको साथ आठ महीने भी अगर सब रख सकते हैं तो उसको फाइदा होता है हार्ट की एक अच्छी दवा आ नेबू का रस नेबू का रस अद्रक का रस और नेबू अद्रक और लहसन, लहसन का रस, यह तीनों का एक लीटर रस निकाली है, यह दुनिया की बहतरी दवाओं में यह धर्ले नुसकों में आता है, इस अजर्बी नुसका कहते हैं और यह इतने मर्दों में काम आता है पेट के लिए पहले मैं यह बता दूँ के नीबू, अद्रक और ल لینا ہے زیتون کا سرکہ وینیگر زیتون یا زیتون کا سرکہ کہتے ہیں مشکل سے ملتا ہے اصلی لے ان سب کو ملا دیں اب یہ ایک دوہ تیار ہوئی آپ کی پانچ مہینے چلے گی تین چممہ شبا تین چممہ دوپیر تین چممہ شام دو بار سے تین بار تک لے سکتے ہیں یہ ہارٹ کے لیے ایک تحفہ ہے بلڈ پیشر والوں کے لیے ایک تحفہ ہے اور کولیسٹرول वालों के लिए एक तौफा है पेट के मरीजों के लिए बहुत फाइद बंद है होता है और फालिज जदा लोगों जिनको पैरलाइसिस हुआ उनके लिए ये दो से तीन बार तीन तीन चमच पिया करें हूँ भगवान से मजद मांगें ये निसका बहुत कामियाब है हर उस आ ऐस ज्यान MP से स्वागत है आपका हाँ बोलिये हालो साब सबाब करना में को सलाम कर दो जी जी आदावर्ज जैहीन बताई क्या सवाल है जी बताईए हाँ हालो जी बताईए मैं सुन जा हूं हाँ हमारा है न गल्ला सूपता है खुब और रहना दाईने हाथ में दाईने की सबस्कें आपा चेहरे पे और और दाईने में कुले सी तरब छोटी सी गठां के आलो सीजर लोताई कर देखें ऐक दरफा बात हो रही है आपकी बात है अगर आप हमारी बास सुन पाएं तो कुछ फाइदा हो तो गलास हूपता है तो रोजाना मेथी पानी में उबाल का आदा चमच और उसमें आदा चुटकी ये आदा चुटकी खाने का सोडा मिला का रोजाना पी लिया करें ये पानी दिन में एक बार तो इससे आपके बहुत सारे रोग ठीक हो सकते हैं और एक तरफ पसीना आता है आपको एक तरफ नहीं ये भी एक रोग है आप फाराइट का टेस्ट करा ले अगर थाराइट है तो पिर आपका फाराइट का इलाज भी होना मुमकीन है. अगले caller है UPC A Surendra Kumar Ji, स्वागट है आपका आज है अलो जी नमस्कार आदा नमस्कार में दमकार हुआ है जी आदा कसा हम अलो मैं सुनुरहा हुँँ बता यह मेरे बेनों ही तो उनको 3-4 साल से कितनी की problem है जिना हाथे में 3 बार डाइलेसिस कराना पड़ता है जा अधिकी काश आप मैं शुरू में की वो करते फिर भी मैं आपकी मदद तो करूगा कुछ ना कुछ लेकिन ये नौबत आने से पहले या आते ही युनानी से संपर्क करना चाहिए और जिनका डाइलेसिस तीन बार होता है परिशान हो जाते है और हॉस्पिटल्स में लाइम लगी भी है जाते हैं ये होता क्यों है इस पर तवज़े दे कि हम जब भी कोई दवाएं गरम दवाएं एंटिबाटिक दवाएं पैन किलर दवाएं काते हैं तो उनके साथ कुछ ऐसा नहीं लेते हैं जो हमारी किड्मी की हफाज़त कर सके ल बहुत जरूरी है तो वो दवाएं हमारी किड्निय या लीवर पर असर करके जाती ही हैं अगर किसी ने भी पंद्रह दिन से ज़्यादा लगातार कोई एंटिबाइटिक या पैनकिलर का इस्तमाल किया तो ये असर आ जाता है तो कभी भी किसी को ऐसे लाखों करोडों मरीज हैं जो जिनका जीवन दवा बन चुका है उनको चाहिए कि कैपसूल पी केर भी हो जाना एक बार या दो बार लिया करें इससे हमारी किड्नि और लीवर और मैन पार्स और बॉड़ी की बड़ी हिफाधत रहती है कैपसूल पी केर और ये लेना शुरू करें आप भी दिन मे दो बार और फिर देखें कि कितनी बार आपका डायलेसिस कम होता है ये क्रिटिनाइन को डाउन करता है जिनकी किड्नी की गंदगी बढ़ जाती है उसे क्रिटिनाइन करते है जिसकी वज़े से डायलेसिस कराना पड़ता है आई ये बात करते हैं अगले कॉर्ण स्वागत ह बहुत कादी ने आपधी बहुत अच्छा साफ मोलती है जी नी बहुत अच्छा साफ देना पता दो Was हमारे हमारे मुहां हर महीने हो जाता है हम दोश कर रहे है क्या हो जाता है? मुहा महीने में एक बाद जरूर हो जाता है अपकी दाहने हाथ तरब निखले हैं दाहने उससे खाते भी नहीं बनता बहुत दर्द होती है अच्छा अच्छा आयू कितनी हैं आपकी? आपकी, हमारी पैटालिस पैटालिस पैट तो खराब नहीं रहता आपका? जी, चूरन लेते हैं अभी इमने हब क्यासे पैट भी मंगवाया था आप बहुत अच्छा वताते हैं, हमें फाइटा हो जाता है वतालिस पैटालिस ठीक है, धनिया, सौफ, मैथी धनिया, सौफ, मैथी दाना और सुखा वा आमला, ये चार चीज़े, सब को बराबर बराबर वजन लेकर और ले, यानि दो दो सो ग्राम ले, और एक आता है जैतून का नमक रसाइन जैतून कहते हैं, ये नमकीर नहीं होता, लेकिन देखने में बिलकुल नमक लगता है इसमें 1500 ग्राम मिलाकर पॉडर बनाएं और आदा चम्मश सुभा, आदा चम्मश शाम आप खाया करें, आपको फाइदा मुम्किन है अगले कॉलर है, वारण असी से शुभाम स्वागत है आपका नमस्ते, हपीम साब से बात हो रही है जी शी बंबी, बताईए क्या सवाल है हाकीम साब ये पूछना था कि मेरे पापा जो है थोड़े से चिर्ड़ चिर्ड़ टाइप के हैं तो वो जैसे उनका सिर्का लेने में चाते हैं, तो उनको हम खाने में मिला कर दे सकते हैं हां वेटा दे सकते हैं, जिसमें भी वो पसंद करें, अक्सर मैं तो कहता हूँ के सबजी ये सालर में मिला सकते हैं तो वो इतना खराब नहीं लगता है, वैसे जायकेदार होता है, खटा होता है और दे सकते हैं उनको फायदा मुमकिन है हकीम साब, जो जायतुन का सिर्का है वो थूड़ा खटा है, लोगों को कुछ ये भी शिकायत है कि ये खटा होता है, हमारा जो गड़ा है वो पकड़ लेता है तो वो लो किस तरीके से इसके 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 इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी चीज की तासीर को बदलने के लिए, जैसे खटा है और ठंडा है तो इसको बदलने के लिए गरम चीज़ें से मिला दें मैं अक्सर बताता हूं कि अद्रक का जूस मिला दें, लहसान का जूस मिला दें, तो ये गरम हो जाता है तो उसमें मिला सकते हैं, जिन लोग को शूगर नहीं है, शूगर भी इसमें मिला सकते हैं, हनी मिला सकते हैं, और इसे खाने के बहुत तरीके हैं, इसका मिज़ाज बदलना भी, आप लोग सीख लें ताकि ठंडे मिज़ाज के लोग भी इसको इसको इस्तमाल कर सकें. अगले कॉलर है महाराश उसे शाहीन स्वागत है आपका अलो हां जी है जी फर्माइए शाहीन में बात कर रहा हूं आपसे अलो हाले शाहीन स्वागत है जीती रही बताइए अमार बट्र कि हमने दवा मंगाया थे कर लोंगी जनमाद तो उसकी फरक हुआ तो इसके लो हालत नहीं बन रही है अचा क्या क्या उसकी पावल네म थी हालत बन की की फाइदा शुरू हो गया है और अब्छ शुरू हुआ है फाइदा होने के बाद उसकी अलब भी स्याहत बन जायागी शुरू हो जैगा और रहल नहीं बने तो पच्छे तो ये खतम होते होते हैं सेहत अच्छी होना चाहिए नहीं तो आप एक और नुसकार ले लेना और वो होता है गौन मौरिंगा सफेज वाला या अधा ग्राम नमक सौरी अधा ग्राम पानी में या नारियल पानी मिलाके रोज देने से उनकी सेहत भी अच्छा होना मौंकिन है दिल्ली से अगले कॉलर है राम पाल स्वागत है आपका हालो हान जी बोलिए अच्छा ठीक है हाँ शुगर कब से है ये दो साथ से है और ये चिट्टी की लगती है पैरों में आप तो में आपकी लगती है उम्रे क्या है आपकी सबसे पहले आप वो जो शुगर की दवा लेते है वो तो लेते ही रहे लेकिन तीन-तीन चमच छोटे चाय के चमच पानी में बिलाकर जैतून का सिरका ले इससे आपको बहुत फायदा होगा और हो सकता इससे दूसरी दवा की जरूत नहीं पड़े और ये सब ठीक हो जाए पेट के लिए भी बहुत अच्छा है शुगर के लिए भी बहुत अच्छा है वो दवाई मिलें जो लेते रहे और मुंकिन इसी से आपकी बाकी सारी तकलिफे ठीक हो जाए गन्नाव जुसे नेक्स्ट कॉलर है सीमा जी स्वागत है आपका है विर्ण जी मेरी जो माता किया न उसको सुगर है तो वह खाई रहती है बहुत जादा तो उसको मनलब कैसे गन्टोर करें कि लिए उम्र किया है उनकी उंकी सिस्टीन इन फंदर पचास साल के बीड़ों तबटी देखिए शुगर जो है वो एतियात वाले लोग बहुत का साम्यावी से जिंदगी गुजारते हैं शुगर वाले को एक घंटा पैदल चलना चाहिए दूप में अगर चल सकते हैं तो और जो लोग नहीं चल सकते उन्हें दूप में खाली बैठ जाए पांच बार गरम पानी पीना चाहिए और भोजन जितना उनकी खुराक है उससे और जैतून का सिर्का अगर तीन तीन चमच सुबा शाम पानी में मिला कर ले तो इससे शुगर को काफी फाइदा रहता है और सेहत की जिंदगी गुजार सकते हैं वो लोग जिनको डाइब टीज है